हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का upitiinstructor के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। एक बार फिर आप सभी के सामने हाजिर हूँ प्रैक्टिस सेट थर्ड लेके। ये जो प्रैक्टिस सेट हैं ऑलरेडी आप सभी को बता चुका हूँ कि जो मार्केट में न्यू प्रैक्टिस सेट्स की कुछ बुक्स आई हैं जिनमें अप्रॉक्सीमेट चार से पाँच प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड कराए गए हैं, तो आपको वो सभी के सभी नए प्रैक्टिस sets free of cost इस यूट्यूब चैनल पर प्रोवाइड कराए जा रहे हैं। तो जो भी कैंडिडेट्स चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और जिन्होंने पुराने प्रैक्टिस सेट्स नहीं देखे हैं वो प्लीज़ जाकर पहले पुराने प्रैक्टिस सेट्स को एक बार एनालिसिस कर लें, इसके बाद आप प्रैक्टिस सेट थ्री पर फोकस करें। साथ ही साथ जिन कैंडिडेट्स ने मैंने जो वीडियोस अभी प्रोवाइड कराई हैं आपके सिलेबस से रिलेटेड वो नहीं देखी हैं तो उन वीडियोस को भी जाकर आप ज़रूर देखें। उसमें मैंने आपको एनवायरनमेंट से रिलेटेड काफ़ी सारे लेबर एक्ट्स भी पढ़ाए हुए हैं और हिंदी का मटेरियल भी पढ़ाया हुआ है। कंप्यूटर से रिलेटेड भी काफ़ी सारी चीज़ें मैंने आपको कवर अप कराई हैं जो आपके आने वाले एग्ज़ाम upitiinstructor के लिए काफ़ी बेनिफिशियरी होंगी। आने वाले कुछ दिनों में मैं आपको एम एस वर्ड और एम एस एक्सेल के कुछ बेहतरीन और आपके आने वाले एग्ज़ाम से संबंधित अच्छे नोट्स प्रोवाइड कराऊंगा, तो जो आप सभी के लिए बेनिफिशियल होंगे। तो चैनल पर जो भी कैंडिडेट्स नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप सभी तक पहुंच सके। तो यहाँ पर आपको जितना भी मटेरियल है वो फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराया जा रहा है, इसीलिए आप क्वालिटी पर भी फोकस ना करते हुए सिर्फ कंटेंट पर फोकस करें, क्योंकि जो भी कंटेंट आपको दिया जा रहा है वो एकदम ऑथराइज है और आपके सिलेबस से ही रिलेटेड है। और अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप upitiinstructor 2022 से डायरेक्टली टेलीग्राम पर सर्च करके ज्वाइन कर सकते हैं। तो समय को ज़्यादा बर्बाद ना करते हुए शुरू करते हैं। देखिए, इसमें भाग वन है। भाग वन में विषयगत ज्ञान, जिसके अंतर्गत एम्प्लॉयबिलिटी स्किल से संबंधित क्वेश्चंस हम सॉल्व करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है the singular form of devices is. देखिए, डिवाइसेस की सिंगुलर फॉर्म बतानी है, तो डिवाइसेस की सिंगुलर फॉर्म डिवाइस होती है, सभी जानते हैं। डिवाइसेस का अर्थ होता है ये यंत्र और युक्तियाँ या साधन, ये डिवाइस का अर्थ होता है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है option number A, device. Next question है the plural form of laboratory is. देखिए, लेबोरेटरी का आपको प्लूरल फॉर्म बताना है, तो इसका जो प्लूरल फॉर्म होता है वो लेबोरेटरीज होता है। स्पेलिंग की अगर मैं बात करूं तो option number B, L A B O R A T O R I E S, laboratories इसका प्लूरल फॉर्म है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following sentence is in present perfect continuous. तो आपको बताना है कि कौन सा टेंस जो है वो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में है। तो आप सभी को पता होगा कि कंटिन्यूअस टेंस में हम I N G form use करते हैं और प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस की अगर हम बात करें तो देखिए इसमें वर्ब की third form plus have, sorry verb की थर्ड फॉर्म नहीं, वर्ब की आई आई एन जी फॉर्म साथ ही साथ हैज़ बीन या हैव बीन का यूज़ किया जाता है प्रेजेंट में। तो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस की जो मैंने अभी आपको डिटेल बताई है उस डिटेल के अकॉर्डिंग आपको हैव बीन या हैज़ बीन देखना है प्रेजेंट के अकॉर्डिंग। तो देखिए हैज़ बीन या हैव बीन आपको ऑप्शन नंबर सी में दिखाई दे रहा होगा। तो I have been making cakes, यहाँ ये आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है change the following sentence into present continuous tense. तो देखिए आपको जो टेंस दिया गया है I agree with the boss, इसको आपको प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में चेंज करना है। तो मैंने आपको लास्ट क्वेश्चन में बताया है कि प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में I N G form use होती है वर्ब की, तो और साथ ही साथ एज एम आर का यूज़ होता है। तो देखिए I agree with the boss का जो I N G form, sorry present continuous tense होगा वो होगा I am agreeing with the boss, इसलिए आपका राइट आंसर है option number C. Next question है choose the correctly punctuated sentence from the following option. आपको इन सभी ऑप्शंस में से जो करेक्टली पंचुएटेड सेंटेंस है वो आपको बताना है। देखिए it is mentioned in the notice semicolon all of us should read it, ये एकदम करेक्टली पंचुएटेड है। देखिए सेमीकॉलन का यूज़ वहाँ किया जाता है जहाँ पर हमें थोड़ा सा ठहराव लेना है, वहाँ इसका यूज़ होता है। तो it is mentioned in the notice, ये नोटिस में मेंशन किया गया है। All of us should read it, कि हमें ये सभी, हम सभी को ये पढ़ना चाहिए। इसका राइट आंसर है option number A. Next question है निम्न में से कौन सीपीयू का भाग नहीं है। तो देखिए प्राइमरी स्टोरेज सीपीयू के भाग के अंतर्गत कंसीडर नहीं की जाती है, जबकि रजिस्टर, कंट्रोल यूनिट तथा एएलयू सीपीयू के ही भाग हैं। तो प्राइमरी स्टोरेज डिवाइस में रैम और रोम शामिल होते हैं, जबकि सीडी, पेन ड्राइव और ये सभी के सभी मेमोरी कार्ड वगैरह ये सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइसेस के अंतर्गत कंसीडर किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, प्रोसेसर के तीन मुख्य भाग हैं। तो देखिए प्रोसेसर के जो तीन मुख्य भाग होते हैं वो arithmetic logic unit, control unit व रैम होते हैं, ये आपको याद रखने हैं। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूएसबी युक्ति कौन सा प्रकार है? देखिए यूएसबी का जो संग्रह है वो कौन सी युक्ति का प्रकार है आपको बताना है। तो यूएसबी अर्थात यूनिवर्सल सीरियल बस एक सेकेंडरी प्रकार की स्टोरेज डिवाइस होती है जो तेज़ी से डेटा ट्रांसमिट करने के लिए यूज़ की जाती है। इसका जो राइट आंसर है वो है option number B secondary. Next question है, वर्तमान में सीपीयू द्वारा निष्पादित प्रोग्राम और डेटा निम्न में से कौन स्टोर करता है? तो देखिए वर्तमान में सीपीयू द्वारा जो भी प्रोग्राम एग्जीक्यूट प्रोग्राम होते हैं और आंकड़े होते हैं वो प्राइमरी मेमोरी में स्टोर होते हैं। प्राइमरी मेमोरी दो टाइप्स की होती है, रैम और रोम। तो इसका राइट आंसर है option number A primary memory. वहीं रैम की अगर मैं बात करूं तो रैंडम एक्सेस मेमोरी ये एक अस्थायी मेमोरी है। वहीं रोम की अगर हम बात करें तो रीड ओनली मेमोरी ये एक स्थायी मेमोरी के अंतर्गत आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सॉफ्टवेयर का अर्थ है। तो देखिए कंप्यूटर में किसी भी कार्य को करने के लिए सॉफ्टवेयर का यूज़ किया जाता है। सॉफ्टवेयर को प्रोग्राम भी कहते हैं। सॉफ्टवेयर उन प्रोग्रामों को कहा जाता है जिनको हम हार्डवेयर पर चलाते हैं। किसी भी कंप्यूटर को चलाने के लिए जो सबसे आवश्यक सॉफ्टवेयर है वो होता है ऑपरेटिंग सिस्टम। बिना इसके कंप्यूटर पर कार्य करना संभव नहीं होता, इसीलिए सॉफ्टवेयर का अर्थ है option number C programs. Next question है, एंड्रॉयड है। तो देखिए आपको बताना है कि एंड्रॉयड क्या है जो आपके फ़ोन में यूज़ किया जाता है। तो एंड्रॉयड जो होता है वो ऑपरेटिंग सिस्टम के अंतर्गत कंसीडर किया जाता है। एंड्रॉयड एक मोबाइल प्रचालन तंत्र यानी ऑपरेटिंग सिस्टम है जो गूगल द्वारा विकसित यह ओएस स्मार्टफोन, टैबलेट और टच स्क्रीन मोबाइल डिवाइस हेतु यूज़ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन कंप्यूटर फाइल नेम के अंत में अंतर्विष्ट होता है और फाइल के प्रकार का निर्धारण करने में सहायता करता है? तो देखिए फाइल सब नेम कंप्यूटर फाइल के अंत में कंटेंट होता है अथवा फाइल के प्रकार का निर्धारण करने में भी सहायता प्रदान करता है। तो इसका जो राइट आंसर है option number A file सब नेम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सफारी है। तो देखिए आपको बताना है कि सफारी क्या है। तो सफारी एप्पल द्वारा विकसित एक ग्राफिकल वेब ब्राउज़र है जो वेब कीट इंजन पर आधारित है। किस पर आधारित है? वेब कीट इंजन पर आधारित है। इसको सबसे पहले 7 जनवरी 2003 को जारी किया गया था। तो सफारी क्या है? सफारी एक वेब ब्राउज़र है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ल्ड वाइड वेब के आविष्कारक कौन हैं? सभी जानते होंगे कि वर्ल्ड वाइड वेब के आविष्कारक टिम बर्नर ली हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह बताएँ कि निम्न कथन सही है या गलत। गूगल एक वेब सर्च इंजन है और इसे माइक्रोसॉफ्ट द्वारा चलाया जाता है। ऑप्शन नंबर टू, विंग एक वेब सर्च इंजन है जिसका मालिक गूगल है और माइक्रोसॉफ्ट द्वारा चलाया जाता है। आपको बताना है कि कौन सा कथन सही है और कौन सा गलत है। तो देखिए, मैं आपको बता दूँ कि दोनों ही कथन जो हैं वो रॉन्ग हैं, क्योंकि गूगल एक वेब सर्च इंजन है एवं गूगल इंटरनेट पर आधारित है। गूगल स्टैनफोर्ड विश्वविद्यालय से पीएचडी के दो छात्रों लैरी पेज और सर्गेई ब्रिन द्वारा स्थापित की गई थी। वहीं विंग एक सर्च इंजन है जिसे माइक्रोसॉफ्ट द्वारा निर्मित किया गया है। तो इसका राइट आंसर है option number B. Next question है, वेबसाइट का कलेक्शन है। तो देखिए, वेबसाइट वेब पेजेस का एक स्टोरेज होती है। किसी वेबसाइट का जो प्रथम पेज होम पेज कहलाता है। होम पेज से उस वेबसाइट के अन्य पेजों के बारे में भी जानकारी प्राप्त होती है। तो इसका राइट आंसर है option number D, website web pages का कलेक्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, इंटरनेट के ज़रिए लोगों से संपर्क करने के लिए निम्न में से किसका यूज़ किया जाता है? तो देखिए, इंटरनेट के माध्यम से उपयोगकर्ता यानी कि यूज़र द्वारा अन्य उपयोगकर्ता से संपर्क करने के लिए ईमेल का यूज़ किया जाता है, जिसमें domain name at the rate के पहले और सॉरी जिसमें user name at the rate के पहले और domain name at the rate के बाद के शब्द होते हैं। तो इसका राइट आंसर है ईमेल एड्रेस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी ईमेल सुविधाओं का यूज़ एक दूसरे को अपनी पहचान बताए बिना कई प्राप्तकर्ताओं को ईमेल भेजने के लिए किया जाता है? देखिए, जिन कैंडिडेट्स ने ईमेल का सेक्शन जाकर, जब मैंने आपको ईमेल ऑलरेडी पढ़ाया हुआ है और काफ़ी डीप में पढ़ाया है, और मैंने कोशिश की है कि आपके कोई भी क्वेश्चंस ईमेल से बाहर ना जाएं, तो जिन्होंने वो वीडियो नहीं देखी है प्लीज़ आप सभी जाकर वो वीडियो एक बार ज़रूर देखें ईमेल से रिलेटेड। उसमें मैंने आपको सारी की सारी जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं वो उसमें बता रखी हैं। तो देखिए, कौन सी ईमेल सुविधाओं का यूज़ एक दूसरे को बिना पहचान बताए बिना कई प्राप्तकर्ताओं को ईमेल भेजने के लिए किया जाता है? तो बीसीसी यानी कि ब्लाइंड कार्बन कॉपी ईमेल सुविधा का यूज़ हम एक दूसरे को अपनी पहचान बताए बिना कई प्राप्तकर्ताओं यानी कि रिसीवर्स को ईमेल भेजने के लिए करते हैं। तो इसका राइट आंसर है option number D, BCC. Next question है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में मूलतः दो प्रकार की फॉर्मेटिंग होती है, कैरेक्टर फॉर्मेटिंग और देखिए माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में मूलतः दो प्रकार की फॉर्मेटिंग होती है, एक कैरेक्टर फॉर्मेटिंग और दूसरी पैराग्राफ फॉर्मेटिंग, ये आपको याद रखना है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एम एस वर्ड के टेक्स्ट डॉक्यूमेंट में काम करते समय माउस को डैश क्लिक करने पर यह डिफ़ॉल्ट रूप से पूरे पैराग्राफ का चयन करता है। तो देखिए, एम एस वर्ड के टेक्स्ट डॉक्यूमेंट्स में काम करते समय माउस को अगर हम ट्रिपल क्लिक करेंगे तो यह डिफ़ॉल्ट रूप से पूरे पैराग्राफ को सिलेक्ट कर लेगा। इसका राइट आंसर है ट्रिपल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में डेटा डैश में प्रविष्ट किया जाता है जो पंक्तियों और कॉलम के ग्रिड को निर्मित करता है। तो देखिए, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में डेटा सेल्स में प्रविष्ट यानी कि एंटर किया जाता है जो रोज और कॉलम के ग्रिड को निर्मित करता है। तो इसका राइट आंसर है सेल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल वर्कशीट के सक्रिय सेल में डेटा को प्रदर्शित करने या संपादित करने के लिए किसका यूज़ किया जाता है? तो देखिए, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल वर्कशीट में किसी एक्टिव सेल में डेटा को प्रदर्शित यानी कि रिप्रेजेंट करने या एडिटिंग यानी संपादित करने के लिए फॉर्मूला बार का यूज़ करते हैं। फॉर्मूला बार माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल और अन्य स्प्रेडशीट एप्लीकेशंस में एक अनुभाग की तरह कार्य करता है। इसका राइट आंसर है formula bar, option number C. Next question है question number twenty third, Q R code को पढ़ा जा सकता है। तो देखिए, क्यू आर कोड को स्कैन करके पढ़ा जा सकता है। क्यू आर कोड का एक लाभ यह है कि इसे स्मार्टफोन से स्कैन किया जा सकता है। हमें स्कैनिंग करने के लिए किसी हैंड होल्ड युक्ति की ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि आप फ़ोन से ही इसे स्कैन कर कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty four, WiFi का पूर्ण रूप क्या है? तो वायरलेस फिडेलिटी इसका पूर्ण रूप होता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईमेल हेडर में निम्नलिखित में से कौन से फील्ड शामिल होते हैं? तो देखिए, एक ईमेल हेडर में टू, फॉर्म, सीसी यानी कि कार्बन कॉपी, बीसीसी यानी कि ब्लाइंड कार्बन कॉपी तथा सब्जेक्ट, ये सारे फील्ड शामिल होते हैं। अतः ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, कंपन यानी कि वाइब्रेशन और विकिरण यानी कि रेडिएशन किसके अंतर्गत आते हैं? तो देखिए, कंपन और वाइब्रेशंस यानी कि रेडिएशंस शारीरिक खतरे यानी कि फिजिकल हजार्ड के अंतर्गत आते हैं। शारीरिक खतरों में एर्गोनॉमिक खतरे, विकिरण, गर्म और शीत प्रबलित यानी कि heat and cold stress, vibration hazard तथा शोर खतरे आदि शामिल होते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एर्गोनॉमिक खतरा नहीं है? तो देखिए, अभी मैंने आपको बताया कि एर्गोनॉमिक खतरों के अंतर्गत क्या-क्या आते हैं।
विकिरण, heat and cold stress, vibration hazard, शोर और खतरे, ये सभी एर्गोनॉमिक खतरों के अंतर्गत आते हैं। तो वहीं अगर मैं बात करूं क्वेश्चन नंबर 27 की, तो कौन सा एर्गोनॉमिक खतरा नहीं है? तो देखिए, भावनात्मक बाधाएं एर्गोनॉमिक खतरे नहीं होती हैं। एर्गोनॉमिक खतरे तब उत्पन्न होते हैं जब आप किसी प्रकार का काम करते हैं। आपके शरीर की स्थिति और या आपके काम करने की स्थितियां आपके शरीर पर तनाव डालती हैं। एर्गोनॉमिक खतरों में खराब रोशनी यानी कि पुअर लाइटनिंग, अनुचित रूप से समायोजित कार्यस्थान और कुर्सियां, बार-बार उठाने, दोहराने व अजीब गलतियां करने, गलत अभिन्यास तथा अजीब स्थितियां आदि शामिल होती हैं। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्यस्थलों पर काम कम जोखिम वाले स्थानों पर कितने श्रमिकों की संख्या होने पर प्राथमिक चिकित्सा कक्ष की व्यवस्था होनी चाहिए? तो देखिए, कार्यस्थल पर कम जोखिम वाले स्थानों पर 200 या अधिक अगर वहाँ पर श्रमिक हैं तो वहाँ पर प्राथमिक चिकित्सा की व्यवस्था होनी चाहिए। इसका राइट आंसर है option number C. Next question है, कृत्रिम श्वास देने की सर्वप्रथम किसको साफ करना चाहिए? देखिए, अगर आप किसी व्यक्ति को कृत्रिम श्वास देना चाहते हैं तो कृत्रिम श्वास देने के लिए सर्वप्रथम श्वास नली को साफ करना चाहिए। दुर्घटना आदि में यदि किसी व्यक्ति की सांस रुक जाती है तो उसे तुरंत कृत्रिम सांस देना अत्यधिक आवश्यक होता है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है श्वास नली, option number D. Next question है, निषेधात्मक चिन्हों यानी प्रोहिबिशन साइंस का आकार होता है। तो देखिए, निषेधात्मक चिन्हों का आकार वृत्ताकार यानी सर्कुलर होता है। इस प्रकार के चिन्हों को गोले के किनारे का रंग लाल होता है। निषेधात्मक चिन्ह किसी कार्य के वर्जित यानी कि प्रतिबंधित होने का प्रदर्शन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईंधन यानी कि फ्यूल, हीट एवं ऑक्सीजन का संयुक्त आरेखी चित्रण क्या कहलाता है? तो देखिए, ईंधन यानी कि फ्यूल, हीट और ऑक्सीजन का संयुक्त आरेखी चित्रण अग्नि त्रिभुज यानी कि फायर ट्रायंगल कहलाता है। तो इसका राइट आंसर है option number A, fire triangle, अग्नि त्रिभुज। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 32, भूकंप यानी कि अर्थक्वेक को किसके नामक, किस नामक यंत्र से मापा जाता है? तो देखिए, अर्थक्वेक को हम सीस्मोग्राफ से मेजर करते हैं, जो भूकंप की तीव्रता को रिएक्टर पैमाने पर शो करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे दिए गए खाद्य संबंध कहलाते हैं। तो देखिए, दिया गया खाद्य संबंध घास, हिरण, शेर, अपघटक। इसका मतलब है घास को हिरण ने खाया, हिरण को शेर ने खाया और जब शेर मर गया तो उसे अपघटित कर दिया गया। तो ये यहाँ पर घास उत्पादक स्तर को जो है प्रदर्शित करती है। तो इसका जो राइट आंसर है खाद्य श्रृंखला, क्योंकि ये खाद्य संबंध है, खाद्य श्रृंखला है यानी कि फूड चेन है, जो कि एक कंटिन्यूटी में एक दूसरे पर डिपेंडेंसी है कि घास जैसे हिरण जो है वो घास पर डिपेंड करता है और शेर है वो हिरण पर, और अपघटक जो है वो शेर के ऊपर डिपेंडेंट है। तो ये खाद्य श्रृंखला है, फूड चेन है। तो इसका राइट आंसर है option number B. Next question है, ऊर्जा पिरामिड होते हैं, एनर्जी पिरामिड होते हैं। तो देखिए, एनर्जी पिरामिड सदैव ऊपर की ओर होते हैं, ये पिरामिड कभी भी उल्टे नहीं होते। ऊर्जा पिरामिड प्रत्येक पोषण स्तर पर ऊर्जा की कुल मात्रा को दर्शाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी गैस ग्लोबल वार्मिंग के लिए सबसे अधिक उत्तरदायी है? तो देखिए, वायु में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ने और ग्रीन हाउस प्रभाव के कारण पृथ्वी की सतह के औसत तापमान में वृद्धि को हम ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं। तो इसीलिए जो इसका राइट आंसर है वो है सी ओ टू, यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड ग्लोबल वार्मिंग के लिए सबसे अधिक उत्तरदायी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मातृत्व लाभ अधिनियम 1961 के बारे में निम्नलिखित में से क्या सही है? तो देखिए, मातृत्व लाभ अधिनियम 1961 गर्भवती महिला कर्मचारियों को भुगतान मातृत्व अवकाश के लिए प्रदान करता है। यह अधिनियम सभी निजी और सरकारी कार्यालयों पर लागू होता है जिसमें 10 से अधिक कर्मचारी होते हैं, वहाँ ये लागू होता है। तो इसका जो राइट आंसर है option number B, first, second और थर्ड ऑप्शन, ऑप्शन इसके राइट हैं। यह केवल उन्हीं कार्यालयों में लागू होता है जहां 10 से अधिक कर्मचारी होते हैं। यह अधिनियम गर्भवती महिला कर्मचारियों को सवेतन मातृत्व अवकाश का अधिकार प्रदान करता है। तो इसका राइट आंसर है option number B. Next question है, सही कथन का चयन करें। तो आपको बताना है कि इसमें इन ऑप्शंस में कौन-कौन से जो ऑप्शंस हैं वो सही हैं। संविधान के अनुच्छेद उनतालीस डी में यह कल्पना की गई है कि पुरुषों और महिलाओं को समान काम के लिए समान वेतन मिलना चाहिए। बॉन्डेड लेबर सिस्टम यानी बंधुआ मजदूर उन्मूलन अधिनियम उन्नीस सौ सत्तावन में पारित किया गया था। बाल श्रम अधिनियम उन्नीस सौ उन्यासी में पारित किया गया। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 23 बाल श्रम पर प्रतिबंध लगाता है। तो देखिए, संविधान के अनुच्छेद उनतालीस डी में यह अभिकल्पना की गई है कि पुरुषों और महिलाओं को समान काम के लिए समान वेतन मिलना चाहिए। इसका ये ऑप्शन एकदम राइट है। वहीं ऑप्शन बी की अगर हम बात करें तो बाउंडेड लेबर सिस्टम यानी कि बंधुआ मजदूर अधिनियम, इसमें लिखा है उन्नीस सौ सत्तावन में पारित किया गया। जी नहीं, ये उन्नीस सौ छिहत्तर में पारित हुआ था। वहीं बाल श्रम अधिनियम उन्नीस सौ उन्यासी में पारित हुआ था। तो देखिए, बाल श्रम अधिनियम उन्नीस सौ छियासी में पारित हुआ था। तो इसीलिए इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए।
वहीं भारतीय संविधान का अनुच्छेद तेईस बाल श्रम पर प्रतिबंध लगाता है। तो देखिए, इसका जो शायद अनुच्छेद है वो है अनुच्छेद नंबर ट्वेंटी वन, जो कि बाल श्रम पर प्रतिबंध लगाता है। क्वेश्चन नंबर है थर्टी एट, श्रमिकों के हितों की रक्षा के लिए गठित किया जाता है। तो देखिए, श्रमिकों के हितों की रक्षा के लिए श्रम संघ गठित किया जाता है, जो कि श्रमिकों के हितों की रक्षा करता है। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, श्रम संघ। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, औद्योगिक संबंध से उत्पादन में सामाजिक संबंधों का बोध होता है को परिभाषित किया गया है। तो देखिए, औद्योगिक संबंध से उत्पादन में सामाजिक संबंधों का बोध होता है, इसको परिभाषित अंतर्राष्ट्रीय श्रम अध्ययन संस्थान द्वारा किया जाता है। इसका ऑप्शन नंबर सी राइट है। यह है ऑप्शन नंबर सी, अंतर्राष्ट्रीय श्रम अध्ययन संस्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एल I N का पूर्ण रूप क्या है? तो देखिए, एल I N का पूर्ण रूप होता है लेबर आइडेंटिफिकेशन नंबर। भारत सरकार की योजना अलग-अलग श्रम परिवर्तन एजेंसियों जैसे कि E S I C, E P F O, C L C और डी जी एम सी आदि द्वारा एल I N number जारी किए जाते हैं। तो चालीस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर है option number A, labour identification number. Next question है क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, औद्योगिक संबंध के किस परिप्रेक्ष्य में प्रबंधन, कर्मचारी और संगठन के सभी सदस्य समान उद्देश्य साझा करते हैं? तो देखिए, औद्योगिक संबंध के एकात्मक परिप्रेक्ष्य में प्रबंधन, कर्मचारी और संगठन के सभी सदस्य समान उद्देश्य साझा करते हैं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, एकात्मक परिप्रेक्ष्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, औद्योगिक विवाद अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस के किस धारा के अंतर्गत हड़ताल को निषिद्ध किया गया है? तो देखिए, औद्योगिक विवाद अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस की धारा है धारा ट्वेंटी टू, इसके अंतर्गत हड़ताल को निषिद्ध यानी कि प्रोहिबिटेड किया गया है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, धारा ट्वेंटी टू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय श्रम सम्मेलन का अध्यक्ष होता है। तो देखिए, भारतीय श्रम सम्मेलन का अध्यक्ष केंद्रीय श्रम मंत्री होता है। वर्तमान में केंद्रीय श्रम मंत्री श्री भूपेंद्र यादव जी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, कारखाना अधिनियम के अनुसार एक श्रमिक ने एक कैलेंडर वर्ष में कम से कम कितने दिन काम किया हो कि वह पश्चातवर्ती वर्ष में मजदूरी सहित अवकाश लेने का हकदार हो? तो देखिए, कई बार आपको पढ़ाया है कि कारखाना अधिनियम के अनुसार एक श्रमिक ने एक कैलेंडर वर्ष में कम से कम दो सौ चालीस दिन काम किया हो कि वह पश्चातवर्ती वर्ष में मजदूरी सहित अवकाश लेने का हकदार हो। तो इसका राइट आंसर है दो सौ चालीस, ऑप्शन नंबर ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम के अंतर्गत नियोक्ता का योगदान कर्मचारी का कुल देय मजदूरी का कितना प्रतिशत होता है? तो देखिए, कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम के अंतर्गत नियोक्ता का योगदान कर्मचारी का कुल योगदान में मजदूरी का चार परसेंट होता है। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। लेकिन मेरे अकॉर्डिंग इसका जो राइट आंसर होना चाहिए वो है option number C three point two five. May be practice set में कहीं ना कहीं मिसप्रिंट हो सकती है, लेकिन अगर इसकी जो राइट आंसर की मैं बात करूँ तो मेरे अकॉर्डिंग जो मैंने पढ़ रखा है वो है थ्री पॉइंट टू फाइव, जो कि नियोक्ता द्वारा कर्मचारी की कुल देय मजदूरी का परसेंटेज है, जबकि जो कर्मचारी का परसेंटेज होता है ईएसआई में वो होता है पॉइंट सेवन फाइव, इसीलिए ओवरऑल मिलाकर फोर परसेंट बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रशिक्षु अधिनियम पारित किया गया था। तो देखिए, प्रशिक्षु अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ में पारित किया गया था। अप्रेंटिस का अर्थ है प्रशिक्षु, यानी कि वह उम्मीदवार जो कि किसी संस्था में एक छात्र की तरह वहाँ के कार्य सीखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, श्रमिक क्षतिपूर्ति अधिनियम के अंतर्गत श्रमिक को किस आधार पर भुगतान किया जाता है? तो देखिए, श्रमिक क्षतिपूर्ति अधिनियम के अंतर्गत श्रमिक को मासिक वेतन के आधार पर भुगतान किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट, EPFO का अर्थ है। तो देखिए, ईपीएफओ का अर्थ है कर्मचारी भविष्य निधि संगठन, यानी कि employees provident fund organisation. Option number A इसका राइट आंसर है, कर्मचारी भविष्य निधि संगठन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, असंगठित कर्मकार सामाजिक सुरक्षा अधिनियम बनाए गए। देखिए, असंगठित कर्मकार सुरक्षा अधिनियम 2008 में बनाए गए थे। Option number B right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, मजदूरी भुगतान अधिनियम 1936 के मुख्य उद्देश्य हैं। तो देखिए, मजदूरी भुगतान अधिनियम 1936 के जो मुख्य उद्देश्य हैं उनमें मजदूरी से अनधिकृत कटौतियों को रोकना, यानी कि बेफिजूली बेवजह की जो कटौतियां हैं उन्हें रोकना, मजदूरी की मजदूर के नियमित भुगतान की व्यवस्था करना, यानी उन्हें एक पर्टिकुलर टाइम पे उनकी मजदूरी का भुगतान मिल सके, ये इसके उद्देश्य हैं। इसीलिए ऑप्शन नंबर डी, ए और बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लैंगिक उत्पीड़न निम्नलिखित में से कौन नहीं है? तो देखिए, इनके जो प्रश्न में आपको विकल्प दिए गए हैं, शारीरिक संपर्क और अग्रगमन, स्त्रियों से बातें करना, लैंगिक अतियुक्त टिप्पणियां करना, अश्लील साहित्य दिखाना। तो देखिए, स्त्रियों से बातें करना लैंगिक उत्पीड़न में शामिल नहीं होता है, जबकि शारीरिक संपर्क और अग्रगमन, लैंगिक अतियुक्त टिप्पणियां करना, अश्लील साहित्य दिखाना, ये सभी लैंगिक उत्पीड़न के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 52, लेबर ब्यूरो द्वारा प्रकाशित किया जाता है। तो देखिए, भारतीय श्रम जर्नल, भारतीय श्रम सांख्यिकी और भारतीय श्रम वर्ष पुस्तक में ये सभी लेबर ब्यूरो द्वारा प्रकाशित होते हैं, यानी उपयुक्त सभी इसका राइट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सरकार द्वारा वेज बोर्ड यानी कि वेज बोर्ड का गठन किया, किस लिए किया गया था? तो देखिए, भारत सरकार द्वारा वेज बोर्ड का गठन वेतन निर्धारण संबंधी आने वाली समस्याओं पर अंकुश लगाने हेतु किया गया था। तो इसका राइट आंसर है option number A. Next question है, असंगठित क्षेत्र के श्रमिकों हेतु तैयार एक सामाजिक सुरक्षा निधि यानी कि सोशल सिक्योरिटी फंड में पैसों का स्रोत कौन तय करेगा? तो देखिए, असंगठित क्षेत्र के श्रमिकों हेतु तैयार एक सामाजिक सुरक्षा निधि में पैसों का स्रोत केंद्र सरकार तय करती है। इसका राइट आंसर है option number C. Next question है, समाधान पोर्टल है। तो देखिए, समाधान पोर्टल एक प्रकार का औद्योगिक विवाद सुलझाने के लिए एक ऑनलाइन पोर्टल है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा रिलीज़ किया गया था। इसका राइट आंसर है औद्योगिक विवाद सुलझाने के लिए एक online portal, option number A right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 56, QMS का विस्तार रूप क्या है? तो देखिए, QMS का जो विस्तृत रूप है वो है क्वालिटी मैनेजमेंट सिस्टम। गुणवत्ता प्रणाली गुणवत्ता प्रबंधन को लागू करने के लिए एक संगठनात्मक रचना है जिसकी जिम्मेदारियां भी होती हैं, प्रक्रियाएं भी होती हैं और कुछ प्रोसेस भी होते हैं और संसाधन यानी कि रिसोर्सेज भी होते हैं। इसका राइट आंसर है option number C, quality management system. Next question है, कौन सा गुणवत्ता सर्किल में इस्तेमाल होने वाला मौलिक औजार नहीं है? तो देखिए, पारेतो चार्ट यानी कि परेटो चार्ट, हिस्टोग्राम तथा चेक शीट गुणवत्ता सर्किल में इस्तेमाल होने वाले मौलिक औजार हैं, जबकि टार्क रिंच गुणवत्ता सर्किल में इस्तेमाल होने वाला मौलिक औजार नहीं है। तो option number D torque wrench इसका राइट आंसर नहीं है, जो कि गुणवत्ता सर्किल में शामिल नहीं होता। नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करें 58 की, तो गुणवत्ता का कौन सा कथन गुणवत्ता गुरु डॉक्टर जे एम जुरान द्वारा कहा गया था? तो देखिए, गुणवत्ता गुरु डॉक्टर जे एम जुरान ने कहा था कि गुणवत्ता उपयोग के लिए फिटनेस है, यानी quality is fitness of use. वहीं फिलिप क्रॉसबी की अगर हम बात करें तो उन्होंने कहा था आवश्यकता के अनुसार अनुरूपता, आवश्यकता के अनुरूपता के रूप में गुणवत्ता, यानी quality is the conformance to requirements. इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, गुणवत्ता उपयोग के लिए फिटनेस है, जो कि डॉक्टर जे एम जुरान ने कहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईएसओ का पूर्ण रूप क्या है? तो देखिए, आईएसओ का पूर्ण रूप है अंतर्राष्ट्रीय मानकीकरण संगठन, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर स्टैंडर्डाइजेशन। ये एक सौ सड़सठ राष्ट्रीय मानक निकायों की सदस्यता वाला एक स्वतंत्र गैर सरकारी अंतर्राष्ट्रीय संगठन है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, फाइव डी का अर्थ आपको पूछा गया है कि फाइव डी का अर्थ क्या है। तो देखिए फाइव डी के अर्थ की अगर मैं बात करूं तो इसमें फर्स्ट होता है वन डी से मतलब है डिले, टू डी से मतलब है डिफेक्ट यानी कि क्वालिटी लॉस, थ्री डी से मतलब है डिससेटिस्फाइड कस्टमर यानी कि लॉस ऑफ कस्टमर यानी ग्राहक की कमी, फोर्थ है, फोर्थ डी का मतलब है डिक्लाइनिंग प्रॉफिट यानी कि मनी लॉस यानी पैसे की हानि। वहीं फिफ्थ डी का मतलब है डीमोरलाइज्ड एम्प्लॉयज़ यानी कि लॉस ऑफ प्रोडक्टिविटी उत्पादकता की हानि। ये फाइव डी के जो है फुल फॉर्म है, इसके अंतर्गत आते हैं। तो इसका जो राइट आंसर है option number B, delay, defect, dissatisfied customer, declining profit and demoralised employees. देखिए अभी तक हमने एम्प्लॉयबिलिटी स्किल के अंतर्गत आने वाले साठ क्वेश्चंस डिस्कस किए हैं। वहीं अब हम बात करेंगे पार्ट टू सामान्य विज्ञान की। तो जो भी कैंडिडेट्स चैनल पर नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक भी करें और हमसे जुड़ने के लिए हमारे टेलीग्राम ग्रुप upitiinstructor 2022 को आप डायरेक्टली सर्च कर कर वहाँ जुड़ सकते हैं। और कोई भी क्वेरी अगर आपकी है तो आप डायरेक्टली मुझे मैसेज कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 61, निम्नलिखित में से कौन आईएनए से संबद्ध नहीं थे? तो देखिए गुरु दयाल सिंह ढिल्लो, शहनवाज खां, जनरल मोहन सिंह आईएनए से यानी इंडियन नेशनल असेंबली से संबद्ध थे, जबकि आरसी दत्त एक प्रमुख आर्थिक विश्लेषक और कांग्रेस के पंद्रहवें अधिवेशन के अध्यक्ष थे, जो लखनऊ में दिसंबर 1899 में इसका पंद्रहवां अधिवेशन हुआ था। तो इसका जो राइट आंसर है आरसी दत्त आईएनए से संबंधित नहीं थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस पर हिंदू मुस्लिम दंगों की वजह से कहाँ भारी नुकसान हुआ था? तो देखिए अंतरिम सरकार में कांग्रेस द्वारा मुसलमानों को नामजद करने के अधिकार को मुस्लिम लीग से मान्यता नहीं दी गई थी और 29 जून 1946 को कैबिनेट मिशन के वक्तव्य को भी अस्वीकार कर दिया गया था। साथ ही लीग ने पाकिस्तान प्राप्त करने के लिए 16 अगस्त 1946 को प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस के रूप में मनाया था। इस दिन हुए सांप्रदायिक संघर्ष में कोलकाता यानी जो पश्चिम बंगाल में है वहाँ लगभग 7000 लोगों का कत्ल कर दिया गया था। तो वहाँ हिंदू मुस्लिम दंगों की वजह से भारी नुकसान हुआ था, इसलिए इसका राइट आंसर है Kolkata, option number C. Next question है question number 63, Indian Independence League की स्थापना कब की गई थी? तो देखिए रास बिहारी बोस ने वर्ष 1915 में जब वो जापान गए, जहां उन्होंने 1928 में भारतीय स्वतंत्रता संघ इंडियन इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना की थी। वर्ष 1912 में इन्होंने और वसंत विश्वास ने चांदनी चौक दिल्ली में वायसराय हार्डिंग के जुलूस पर एक बम फेंका था, जो दिल्ली षड्यंत्र केस के नाम से जाना जाता है। तो आपको ये सारे की फैक्ट्स भी याद रखने हैं। तो इसका जो राइट आंसर है इंडियन इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना रास बिहारी बोस द्वारा 1928 में की गई थी जापान में। नेक्स्ट है, मुस्लिम लीग को पृथक, प्रथम पृथक निर्वाचन का अधिकार कब मिला? तो देखिए, वर्ष 1908 में मुस्लिम लीग के अमृतसर अधिवेशन में मुसलमानों के लिए एक पृथक निर्वाचन मंडल की स्थापना की मांग की गई, जिसे 1909 में मार्ले मिंटो सुधारों के द्वारा प्रदान किया गया। इसका राइट आंसर है 1909 पृथक निर्वाचन का अधिकार 1909 में मिला मुस्लिम लीग को। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 65, निम्नलिखित में से किसको लोकप्रिय नाम लाल कुर्ती कमीज़ों के रूप में भी जाना जाता था? तो देखिए, उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत में सीमांत गांधी के नाम से प्रसिद्ध खान अब्दुल गफ्फार खान ने वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में खुदाई खिदमतगार संगठन की स्थापना की, जो समर्पित कार्यकर्ताओं का एक शांतिवादी समूह था। इस संगठन के स्वयं सेवक लाल कुर्ती पहनते थे, जिसके कारण वे लाल कुर्ती के रूप में प्रसिद्ध हुए। इसका राइट आंसर है खुदाई खिदमतगारों को लोकप्रिय नाम लाल कुर्ती के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 66, सर्वोच्च न्यायालय को इनमें से किस विवाद या निर्णय पर न्याय देने का मूल अधिकार है? तो देखिए, संविधान के अनुच्छेद 131 के अंतर्गत उच्चतम न्यायालय की आरंभिक अधिकारिता का वर्णन किया गया है। अनुच्छेद 131 का में यह उल्लेख है कि भारत सरकार और एक या अधिक राज्यों के बीच विवाद का निपटारा उच्चतम न्यायालय की आरंभिक अधिकारिता यानी मूल अधिकार के अंतर्गत आता है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, भारत सरकार तथा एक या अधिक राज्यों के बीच जो है सर्वोच्च न्यायालय कोई विवाद या निर्णय पर न्याय देने का अधिकार रखती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 67, किसी संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा भारत में मतदान की आयु 21 साल से घटाकर 18 साल कर दी गई थी। तो आपको बताना है कि किस संविधान संशोधन में जो मतदान की आयु है वो 21 से घटाकर 18 कर दी गई। तो अनुच्छेद 326 में संशोधन करके लोकसभा तथा राज्य विधानसभा के चुनाव में मतदान की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई। ये वर्ष था 1988। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, इकसठवां संविधान संशोधन तथा अनुच्छेद 326। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीति आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो देखिए, 15 मार्च 1950 को स्थापित योजना आयोग का पदेन अध्यक्ष भारत का प्रधानमंत्री होता था, लेकिन 1 जनवरी 2015 से योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग की स्थापना की गई है। वर्तमान में नीति आयोग के अध्यक्ष नरेंद्र मोदी हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 69, संयुक्त राष्ट्र यानी यूएन की स्थापना किस दिन हुई? तो देखिए, विश्व को युद्ध के खतरों से बचाने तथा अंतर्राष्ट्रीय शांति व सुरक्षा स्थापित करने हेतु विश्व के इक्यावन राष्ट्रों ने सैन फ्रांसिस्को सम्मेलन में संयुक्त राज्य के घोषणा पत्र में 26 जून 1945 को हस्ताक्षर किए। 24 अक्टूबर 1945 को सदस्य देशों की स्वीकृति प्राप्त हो जाने पर संयुक्त राज्य संघ विधिवत स्थापित हो गया। इसी उपलक्ष्य में 24 अक्टूबर को प्रतिवर्ष संयुक्त राष्ट्र संघ दिवस मनाया जाता है। वर्तमान में संयुक्त राज्य संघ में कुल एक सौ तिरानवे देश हैं। इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क में है। इसका राइट आंसर है 24 अक्टूबर 1945 को संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद निम्नलिखित में से किस राज्य को भारत के संघ के साथ बलपूर्वक मिलाया गया? तो हैदराबाद को भारत के संघ के साथ बलपूर्वक मिलाया गया था। वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत की स्वतंत्रता के पश्चात हैदराबाद के अंतिम निज़ाम उस्मान अली खान ने हैदराबाद को स्वतंत्र रखने की घोषणा की। तत्कालीन गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल की पहल पर ऑपरेशन पोलो शीर्षक से पुलिस कार्रवाई प्रारंभ की गई। 16 सितंबर 1948 को भारतीय सेना ने सैन्य कार्रवाई कर हैदराबाद को भारतीय संघ में मिला लिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 71, प्रकाश निर्वात में भी चलता है क्योंकि प्रकाश संबंधित है। तो देखिए, प्रकाश विद्युतीय चुंबक तरंगें हैं। विद्युत चुंबकीय तरंगों के लिए माध्यम का होना आवश्यक नहीं होता, अर्थात विद्युतीय चुंबकीय तरंगें निर्वात से होकर भी चल सकती हैं। मैक्सवेल ने ये गणना की कि विद्युत चुंबकीय तरंगें three into ten to the power eight metre per second से चलती हैं, जो कि निर्वात में प्रकाश की चाल है। इस आधार पर मैक्सवेल ने प्रतिपादित किया कि प्रकाश विद्युतीय चुंबकीय तरंगों के रूप में संचरित होता है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, चुंबकीय क्षेत्र से। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 72, क्षितिज के समीप सूर्य और चंद्रमा दीर्घवृत्ताकार रूप में परिवर्तित होते हैं, इसका कारण है। देखिए, इसका कारण अपवर्तन है। वायु के अपवर्तनांक के कारण सूर्य अपनी वास्तविक स्थिति से आधा डिग्री ऊपर दिखाई देता है। इस प्रकार सूर्योदय से दो मिनट पहले और सूर्यास्त के दो मिनट पश्चात तक सूर्य दिखाई देता है। तो इसका जो राइट आंसर है अपवर्तन, option number B. Next question है, एड्स वायरस के प्रति सबसे अधिक व्यापक रूप से प्रतिरक्षी औषधि कौन सी है? तो देखिए, एड्स वायरस के प्रति सबसे अधिक व्यापक रूप से जो परीक्षित औषधि है उसका नाम है जिडोवुडीन ओजोडोथाइमाडीन। इसका राइट आंसर है option number A. Next question है क्वेश्चन नंबर 74, पनीर यानी कि चीज़ बनाने में किस किण्वक का किण्वन किण्वक का यूज़ होता है? तो देखिए, जो घरेलू मक्खी जो इसका राइट आंसर है, पनीर बनाने में रेनिन एंजाइम किण्वक का यूज़ होता है। तो इसका जो राइट आंसर है option number A, rennin. Next question है, निम्नलिखित में से कौन सा परजीवी नहीं है? तो देखिए, घरेलू मक्खी एक परजीवी नहीं है, जबकि जूं, मच्छर तथा किलनी परजीवी जंतु हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? आपको इसके जो मिलान हैं वो करने हैं और बताने हैं कि इसमें कौन सुमेलित नहीं है। तो देखिए, ऑप्शन नंबर डी कस्तूरी रंगन आर्थिक सुधार से संबंधित नहीं है। कस्तूरी रंगन भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो के अध्यक्ष थे। वर्तमान में इसरो के अध्यक्ष एस सोमनाथ हैं, जबकि एम एस स्वामीनाथन कृषि अनुसंधान से संबंधित हैं। डॉक्टर वी कुरियन दुग्ध विकास से संबंधित हैं। होमी जहांगीर भाभा परमाणु ऊर्जा से संबंधित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में पंचवर्षीय योजना बनाने की जिम्मेदारी किसकी है? तो देखिए, भारत में पंचवर्षीय योजना बनाने की जिम्मेदारी योजना आयोग की है। योजना आयोग एक संविधानेतर निकाय है जिसका पदेन अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता है। एक जनवरी 2015 से इसका स्थान नीति आयोग ने ले लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 78, गांवों से नगरों की ओर प्रव्रजन बढ़ता है। तो देखिए, गांवों से नगरों की ओर प्रव्रजन के परिणामों में निम्नलिखित को सम्मिलित किया गया है। तो देखिए, जैसे शहरों में भीड़ का बढ़ना, अपराधों में वृद्धि, शहरों में बुनियादी सुविधाओं की कमी होना, ट्रैफिक समस्या पैदा होना, ये सभी गाँव से नगरों की ओर प्रव्रजन के परिणाम हैं। तो देखिए, उपरोक्त सभी इसका राइट आंसर है option number D. Next question है क्वेश्चन नंबर 79, औद्योगिक क्रांति से क्या आया? तो देखिए, औद्योगिक क्रांति की शुरुआत इंग्लैंड में हुई, क्योंकि इंग्लैंड के पास उपनिवेशों के कारण कच्चे माल और पूंजी की अधिकता थी। इंग्लैंड औद्योगिक क्रांति की शुरुआत सूती कपड़ा उद्योग से हुई। औद्योगिक क्रांति से ही पूंजीवाद का प्रारंभ माना जाता है। तो औद्योगिक क्रांति से क्या आया? तो आया पूंजीवाद। इसका राइट आंसर है option number A. Next question है, तालचेर यानी कि जो उड़ीसा में है किसके लिए प्रसिद्ध है? तो तालचेर उड़ीसा के अंगुल जिला के चार सब डिवीजनों में से एक है। ब्राह्मणी नदी के दाहिने किनारे पर स्थित तालचेर देश के तेजी से वृद्धि करते हुए औद्योगिक एवं खनन परिसरों में से एक है। तालचेर कोयला भंडारों के लिए भी जाना जाता है। यहाँ कई भूमिगत और खुले कोयला खदान हैं। तालचेर ताप विद्युत केंद्र और भारी जल संयंत्र जैसे अवस्थानों ने भी इसकी महत्ता को और बढ़ाया है। तो किसके लिए तालचेर प्रसिद्ध है? तो कोयले के लिए तालचेर प्रसिद्ध है। 81 से लेके आपको 85 तक जो है वो मैथ के सवाल दिए गए हैं। काफ़ी सिंपल सवाल हैं, तो मे बी आप इन्हें सॉल्व कर सकते हैं, इसीलिए मैं इनका जो है डिस्कशन नहीं करूँगा।
बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 86, इनमें से एक मोक्ष का पर्यायवाची शब्द है। तो देखिए मोक्ष का पर्यायवाची जो है निर्वाण, कैवल्य, मुक्ति, परमपद, परधाम और सदगति होता है। इसके हिसाब से इसका जो राइट आंसर है निर्वाण मोक्ष का पर्यायवाची शब्द है। क्वेश्चन नंबर 87, हर्ष शब्द का विलोम शब्द क्या है? तो देखिए हर्ष शब्द का विलोम विषाद अथवा शोक होता है। क्वेश्चन नंबर 88, अनेकार्थक शब्द के रूप में गुरु का कौन सा अर्थ अनुपयुक्त है? तो देखिए अनेकार्थक शब्द के रूप में गुरु का दिए गए शब्दों में से एक नक्षत्र अनुपयुक्त शब्द है। गुरु या बृहस्पति का ग्रह का भी नाम है, परंतु ये नक्षत्र नहीं है। शेष पचाने में कठिन, शिक्षक एवं भारी अनेकार्थक शब्द गुरु के अर्थ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 89, जिसके पास कुछ ना हो उसके लिए एक शब्द है। तो देखिए जिसके पास कुछ ना हो उसके लिए शब्द है अकिंचन। बाकी जिसमें कुछ करने की क्षमता ना हो उसे कहते हैं अक्षम, तथा जो कुछ नहीं जानता हो उसके लिए शब्द यूज करते हैं अज्ञ। जिसमें सामर्थ्य ना हो उसके लिए हम यूज करते हैं असमर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन है लोकोक्ति के संबंध में इनमें से कौन सा कथन असत्य है? तो देखिए लोकोक्ति पूर्ण वाक्य होती है, जबकि मुहावरा अपूर्ण वाक्य होता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 91, कौन सा देश भारत के साथ सबसे लंबी सीमा साझा करता है? तो देखिए बांग्लादेश भारत के साथ सबसे लंबी सीमा साझा करता है। बांग्लादेश के साथ सीमा साझा करने वाले भारतीय राज्य हैं असम, पश्चिम बंगाल, मिजोरम, मेघालय और त्रिपुरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कौन सा कंबोडिया की राजधानी है? तो देखिए कंबोडिया की राजधानी है नोमपेन्ह, वियतनाम की राजधानी है हनोई और साइप्रस की राजधानी है निकोसिया। तो इसका राइट आंसर है option number C Phnom Penh. Question number 93, राष्ट्रीय कृषि विपणन संस्थान कहाँ स्थित है? तो देखिए राष्ट्रीय कृषि विपणन संस्थान एक राष्ट्रीय स्तर का संस्थान है। यह संस्थान जयपुर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अ सूटेबल बॉय उपन्यास के लेखक कौन हैं? तो देखिए अ सूटेबल बॉय उपन्यास के लेखक विक्रम सेठ हैं। यह उपन्यास 1993 में प्रकाशित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित नामों में से किसे अर्जुन पुरस्कार प्राप्त नहीं किया गया है? तो देखिए दारा सिंह एक भारतीय पेशेवर पहलवान थे, उन्हें अर्जुन पुरस्कार अब तक नहीं मिला है, जबकि प्रदीप कुमार बनर्जी, पुलेला गोपीचंद्र और विशेष बरंगुवंशी को बरगुवंशी को जो है अर्जुन पुरस्कार प्राप्त हो चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है उत्तर प्रदेश के किस जिले में सांडी पक्षी विहार स्थित है? तो देखिए उत्तर प्रदेश के हरदोई जिले में सांडी पक्षी विहार स्थित है। सांडी पक्षी विहार को इसके प्राचीन नाम डेहर झील के नाम से भी जाना जाता है। इस झील का क्षेत्रफल 309 हेक्टेयर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य देश यानी आधुनिक उत्तर प्रदेश में कितने महाजनपद स्थापित थे? तो देखिए, 16 महाजनपदों में से 8 महाजनपद जिनमें कुरु, पांचाल, काशी, कौशल, सूरसेन, चेदी, वत्स तथा मल्ल मध्य देश यानी कि आधुनिक उत्तर प्रदेश में स्थापित थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी नृत्य शैली उत्तर प्रदेश की प्रमुख देन है? तो देखिए, कथक नृत्य शैली उत्तर प्रदेश की प्रमुख देन है। कथक नृत्य उत्तर भारतीय संस्कृति का एक फेमस नृत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के किस जिले को नगर महोदय श्री के नाम से जाना जाता है? तो देखिए, उत्तर प्रदेश के कन्नौज जिले को नगर महोदय श्री के नाम से जाना जाता है। इस स्थान का प्राचीन नाम कान्यकुंज, कुज्जा या महोदी था। नेक्स्ट और आज का लास्ट क्वेश्चन है, सितंबर 2021 में किस राज्य ने मातृभूमि योजना शुरू करने की घोषणा की थी? तो उत्तर प्रदेश का पेपर है तो उत्तर प्रदेश इसका राइट आंसर है। 15 सितंबर 2021 को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने सहभागी ग्रामीण अर्थव्यवस्था तथा बुनियादी ढांचे को मजबूत करने के लिए उत्तर प्रदेश में मातृभूमि योजना शुरू करने की घोषणा की थी। तो ये था आज का प्रैक्टिस सेट थ्री। आशा करता हूँ प्रैक्टिस सेट थ्री आप सभी को भली भांति समझ में आया होगा और आप सभी के लिए बेनिफिशियली होगा और आपने कुछ नया सीखा होगा। जो भी कैंडिडेट चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अगर वीडियोस पसंद आ रही हैं तो उन्हें लाइक भी करें और चैनल के साथ अपना यूं ही सपोर्ट बनाए रखें। Thank you so much. मिलेंगे कल प्रैक्टिस सेट फोर में।